नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के इस क्लास में। आज के क्लास में हम लोग एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। ये टॉपिक है work of sea waves in landform development. Landform जो वेरियस किस्म ऑफ लैंडफॉर्म डेवलपमेंट होता है, आप तो देख, आपने पढ़ा ही है, हम लोगों ने जियोमॉर्फोलॉजी चैप्टर में पढ़ ही लिया है। बट Sea Waves कैसे इन लैंडफॉर्म्स को डेवलप करती है, या फिर Sea Waves के द्वारा किस किस प्रकार के लैंडफॉर्म डेवलप होते हैं समुद्र के लहरें के द्वारा, तो वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, नो डाउट समुद्र की लहरें जहां पर भी आती हैं, जहां पर भी कोस्ट से टकराती है, तो वहां पर दो काम करती हैं, एक erosion और एक डिपोजिशन। erosion में क्या करती हैं, जब भी Sea Waves आकर टकराती है तो वहां से वो इरोड करके अपने साथ सी के तरफ बहुत कुछ मटेरियल्स लेकर चली जाती हैं। और डिपोजिशन बहुत समय जब Sea Waves आती है ना, तो वो अपने साथ कुछ मटेरियल्स लाकर सी के बीचेस में डिपॉजिट करके चले जाती है। समझ रहे हो, ये दो प्रकार के फैक्टर्स बेसिकली हमें देखने को मिलता है Sea Waves में, इसीलिए वेरियस तरह के हमें लैंडफॉर्म्स देखने को मिलते हैं। अब देखो, Sea Waves जो है वो तो कंटिन्यूअसली स्ट्राइक करते रहता है रॉक्स के साथ, है ना। आप कभी भी अगर बीच गए होंगे तो आपको पता है दैट हाँ भैया वो आते रहता है, सब समय हिट करते ही रहता है रॉक्स को। अब आप सोचो, है ना, कोई भी रीजन को में अगर पानी को कंटिन्यूअसली 24 घंटा हिट करवा रहे हो तो वहां पे ऑटोमेटिकली क्रैक तो डेवलप करेगा ही, और ओवर the time एक बहुत लंबा पीरियड ऑफ टाइम के बाद जो है ना वो क्रैक और भी बड़ा हो जाता है और भी वाइड हो जाता है। इसीलिए बहुत समय हमें देखने को मिलता है दैट एक हॉलो सा बन जाता है, ठीक है। वहां पर जैसे देखो, ये सोचो ऐसे केव रहा होगा, ठीक है, ऐसे, तो उधर से जो ये लहरें आई ना, ये हिट करती नहीं, करती नहीं, करती नहीं, और एक पर्टिकुलर लोकेशन है जिसको पूरा इसने हॉलो कर दिया, ठीक है, तो तब बन जाता है sea caves, ठीक है। और जब ये सोचो पीछे में भी अगर ये एक्सटेंड हुआ रहेगा तो ये तो गुफा के तरह नीचे बन जाएगा, समझ रहे हो बात, तो उसको कहेंगे हम लोग sea caves बन जाता है। बट कभी-कभी ये केव्स और भी बड़े हो जाते हैं, और जब ये बड़ा हो जाता है ना तो सिर्फ और सिर्फ रूफ ही बचा हुआ रहता है केव का, ठीक है, और वो सी आर्क में कन्वर्ट हो जाता है। जैसा कि ये वाला पिछले वाला पिक्चर, ये वाला जो अगर पूरा मैं अगर क्लियरली आपको दिखाऊं तो ऑटोमेटिकली आप समझ जाओगे दैट हाँ यहाँ पे हमको क्लियरली आर्क सा दिख रहा है। देखो पहले गुफा रहा होगा, राइट, तो बट बाद में क्या होगा ना दैट ऊपर का स्ट्रक्चर अगर नीचे से गिर गया होगा बाई एनी रीजन या फिर by the factor of erosion and all, right, तो उस समय एक आर्क सा में बच जाता है और वो आर्क जो है सी आर्क कहलाता है, ठीक है। द स्टीप रॉकी कोस्ट, कुछ कुछ ऐसा भी रीजन होता है जहां पर जो वेव्स हिट करती रहती है ना, तो वहां पर देखिएगा इस टाइप का स्टीप रॉकी कोस्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, एकदम वर्टिकल सा रहता है। तो एक्चुअली नॉर्मल अगर देखिएगा तो यहाँ पे अगर लहरें हिट कर रही है तो ऐसे बीच वाले टाइप का पोर्शन कुछ ऐसा रहता है, ठीक है।
बट बहुत समय ऐसा भी क्लिफ बना हुआ रहता है, तो उस टाइप के जो लैंडफॉर्म को हम लोग कहते हैं सी क्लिफ, ठीक है। तो ये कुछ कुछ लैंडफॉर्म फीचर्स हैं जो क्या हमारे को बनता हुआ दिखता है, इस टाइप का कुछ सी क्लिफ दिखता है, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये क्लास समाप्त होता है, मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you for listening to the whole video.